आज हम बात करेंगे एक ऐसे व्यक्ति के बारे में जिसका नाम है जी एस डामोर। जी हाँ, ये वही जी एस डामोर हैं जो मध्य प्रदेश लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी के चीफ इंजीनियर के पद पर पदस्थ रहे और जैसे ही वे रिटायर हुए उसके कुछ ही समय बाद भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें झाबुआ सीट से टिकट दे दिया। विधानसभा के चुनाव सामने थे और जी एस डामोर को भारतीय जनता पार्टी का टिकट मिल गया। मुकाबले में थे कांतिलाल भूरिया, जो कि कांग्रेस के दिग्गज नेता माने जाते हैं, उनके बेटे विक्रांत भूरिया। कुल मिलाकर यह कहा जा रहा था कि अधिकारी होने के नाते जी एस डामोर का कोई जनाधार नहीं है और वे यहाँ से हार जाएँगे। विक्रांत भूरिया के पक्ष में माहौल बनता हुआ दिख रहा था और उनके पीछे सबसे बड़ी ताकत थी उनके पिता कांतिलाल भूरिया। लेकिन जब विधानसभा चुनाव के रिजल्ट सामने आए तो सभी चौंक गए। जी एस डामोर, जी हाँ, ये चुनाव जीत चुके थे। इनके खाते में झाबुआ की जीत दर्ज हो गई। कांग्रेस यहाँ से लंबे समय के बाद चुनाव हारी और वो भी जी एस डामोर जैसे उम्मीदवार के सामने। जी हाँ, इसके तत्काल बाद लोकसभा चुनाव होना थे और लोकसभा चुनाव में कांग्रेस की ओर से उम्मीदवार थे कांतिलाल भूरिया। अब फिर से भारतीय जनता पार्टी के सामने यह प्रश्न आया कि यहाँ से किसे टिकट दिया जाए। भारतीय जनता पार्टी के रणनीतिकारों ने एक ऐसा निर्णय लिया जिसे देखकर सभी चौंक गए। भारतीय जनता पार्टी ने तय किया कि यहाँ से जी एस डामोर को लोकसभा का चुनाव लड़ाया जाए। कुल मिलाकर यह पूरा मामला पार्टी की नीतियों के खिलाफ भी था, क्योंकि जो पहले से विधायक है उसे भला लोकसभा का टिकट क्यों दिया जाए। यही प्रश्न इंदौर में भी सामने आया था जब मालिनी गौड़ का नाम सांसद के लिए चला था। तब भी यही कहा गया कि वे विधायक भी हैं, महापौर भी हैं, इसलिए उन्हें इंदौर से टिकट नहीं दिया जा सकता। लेकिन पार्टी ने यहाँ पर एक ऐसा निर्णय लिया कि अपनी ही नीतियों के खिलाफ जाकर जी एस डामोर को खड़ा कर दिया गया। जी एस डामोर के सामने थे कांतिलाल भूरिया, जो कि लगातार चुनाव जीतते रहे हैं। वे मंत्री भी रह चुके हैं केंद्र शासन में। कुल मिलाकर इसके तुरंत बाद द्वंद्व शुरू हुआ और देखते ही देखते जी एस डामोर ने यह चुनाव जीत लिया। मोदी लहर का उन्हें लाभ मिला और झाबुआ सीट कांग्रेस से छीन ली गई। कुल मिलाकर इस पूरी जीत के सूत्रधार रहे जी एस डामोर।
सबसे बड़ी बात यह है कि मात्र छः महीने के अंतर से सांसद से लेकर विधायक का चुनाव जीतने वाले एकमात्र देश के प्रत्याशी बने जी एस डामोर। जी हाँ, जी एस डामोर ने झाबुआ का इतिहास बदल कर रख दिया। उन्होंने सबसे पहले बेटे विक्रांत भूरिया को पराजित किया, उसके बाद राजनीतिक दिग्गज, जाने माने नेता, आदिवासियों के मसीहा माने जाने वाले कांतिलाल भूरिया को धूल चटा दी। जी एस डामोर की यह पूरी कहानी बेहद दिलचस्प और रोचक है कि किस तरह से एक रिटायर इंजीनियर अपनी राजनीतिक ताकत दिखाता है और एक नया महल खड़ा करता है अपने वैभव का, अपनी शक्ति का, अपने प्रदर्शन का।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.